चंडिगड भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अरुन सूद ने शहर में निस्वार्थ सेवा से मास्क पांटने की शुरुवात सेक्टर 26 से की इस मौके पर जानते हैं आईए उन्होंने क्या कह आज भरतिय जंता पाटी ने एक कंपेन शुरू की है हमने ये निरने लिया था कि चंडिगड में जो 2,35,000 घर हैं हर घर में 2 मास्क पांचाने का काम करेंगे पिछले 15 दिनों से करे करता इस काम में लगे हुए थे जैसा कि परशासन का नर्देश है कि अब घर से बाहर जब घ किसी ने निकलना है तो मास्क पहनना ना है, हमारे ध्यान में आया कि बहुत सारे लोग जो हैं वो इस तरीके के मास्क पहन रहे हैं, जिनमें वो रिजूजबर नहीं हैं और वो वन टाइम यूजज़ के हैं और उनकी कॉस्ट भी ज्यादा है, तो मुदीजी के आओवान पर हमने एक निर्ने लिया कि हम कपड़े के कौटन के कपड़े के री यूजेबल मास्क बनाएंगे और इनको चल्डीगर के हर गर में दू देंगे तो पांच लाख मास्क का लक्षा लेके हमने ये बनवाने का शुरू किया दो लोग से उपर मास्क हमारे पास बनके त्यार ह होगे हैं जिसमें हमारे विलंटियर्ज ने महला मूर्चा जिसको जिसके तहति ये सारा काम पूरा है और आज हमने अभ्यान की शुरुवात की है शेहर के लग-लग हिस्सों में हमने ये मास्क बाटने का काम शुरू किया मैं खुद आज बापूदाम आया हूँ और S.B.M. साफ को आज मैंने 500 जो हैं वो राशन किटे मोधी राशन किटे सोब दिया और 5000 मास्क बापूदाम कलोनी का जो एरिया सील्ड है उसके लिए दी हैं ऐसे हमारे डिफिरेंट डिफिरेंट जगह पे सब मंदल परदान जिला परदान प्रदेश परदा दिकारी आज मास्क बा अंदर बाहर नहीं जा सकते जो लोग बरांदों में शोरूमों के आगे बैठे हैं और होमलेस हैं जो कच्छी कलोनिया है जुगी जौंपड़िया और इसके इलावा एडबल्यू ऐसा हुस्षिज हैं आग गाउं के लोग हैं इन सब तक हम पहले परवर्टी पर मास्क करेंगे और यह 50 पचास लाख रुपे की लागत से हमने 10 रुपे एक मास्क की कॉस्त है तो 5 लाख मास्क यह हम कपड़े का, कॉटरन का मास्क पहुंचा रहे हैं धन्यवाद, जय हिंद, जय वारत